नमस्कार दोस्तों, study for all agriculture competitive exam में आपका स्वागत है। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा कुछ रिक्तियाँ निकाली गई हैं जो प्रतियोगी परीक्षा 2023 के अंतर्गत, जिसमें Agriculture स्टूडेंट के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण कह सकते हैं कि पद हैं और काफ़ी बड़ी संख्या में हैं एक तरीके से अगर आज के समय में देखा जाए तो। इसी के बारे में हम देखेंगे। कह सकते हैं कि J T G L C C E 2023 परीक्षा है ये, जिसमें कृषि पशुपालन सहकारिता विभाग के अंतर्गत सहायक अनुसंधान पदाधिकारी, उसके समकक्ष पौध संरक्षण निरीक्षक और कह सकते हैं कि प्रखंड कृषि पदाधिकारी, काफ़ी पद है, 300 के प्लस पद हैं, तो इन पे रिक्तियां निकाली गई हैं। तो हम इसी में देखेंगे किस तरीके से लास्ट डे कौन सा है और क्या इसका सिलेबस रहेगा। परीक्षा शुल्क अगर हम देखें सौ रुपया है, तो बहुत ज़्यादा नहीं है, और झारखंड राज्य के अनुसूचित अनुसूचित जनजाति के लिए पचास रुपया ही है। तो ये हमारा शुल्क की बात हो गई। नेक्स्ट अगर हम बात करें अब इसमें बैकलॉग रिक्तियाँ भी हैं, जो दो पद रिक्त रह गए थे, बैकलॉग थे। मेन अब हम देख लेते हैं रिक्तियों का विवरण। तो रिक्तियों के विवरण में हम अगर देखें, सहायक अनुसंधान पदाधिकारी एवं समकक्ष, उसमें चार पद अनारक्षित, अनुसूचित जाति के एक पद, अनुसूचित जनजाति के दो पद, तो कुल मिला के टोटल आठ पद हैं सहायक अनुसंधान पदाधिकारी के। दूसरा जो हमारा पद है, कह सकते हैं कि पौध संरक्षण निरीक्षक एवं समकक्ष समूह ख, इसमें टोटल पदों की संख्या अगर देखी जाए तो वो ट्वेंटी सिक्स है। अनारक्षित कह सकते हैं कि इलेवन, अनुसूचित जात जात के लिए तीन, अनुसूचित जनजाति के लिए सेवन, तो इस तरीके से टोटल छब्बीस पद हैं पौध संरक्षण, जिसे हम अगर यूपी में बात करें तो प्लांट प्रोटेक्शन सुपरवाइजर या एडीओपीपी के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट जो हमारा होगा अनुमंडल उद्यान पदाधिकारी, तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण, इसमें भी पदों की संख्या है, सामान्यतः चौदह पद हैं, फोर्टीन। अनुमंडल उद्यान पदाधिकारी, सहायक सांख्यिकी सहायक एवं समकक्ष ट्वेंटी एट सांख्यिकी अधिकारी के पद हो जाएंगे, कहेंगे सांख्यिकी सहायक के पद ट्वेंटी एट हैं। अब इसमें बड़ा महत्वपूर्ण है प्रखंड कृषि पदाधिकारी। प्रखंड मीन्स एक तरीके से कह सकते हैं कि ब्लॉक स्तरीय पद जहाँ तक, तो प्रखंड कृषि पदाधिकारी तो 124 पद अनारक्षित है और अनुसूचित जनजाति के लिए इक्यासी पद, दो पद आदिम जनजाति के लिए सम्मिलित है इसी में, अनुसूचित जाति के लिए 31 पद, तो ये टोटल मिला के हम देखें अगर तो 308 पद हैं, 308। तो प्रखंड कृषि पदाधिकारी में पदों की संख्या काफ़ी अधिक है। निरीक्षक विधिक एंड माप विज्ञान ये 28 पद हैं, और कहीं न कहीं अगर हम देखें तो भूतात्विक विश्लेषक, हालांकि यहाँ पे बी एस सी जी एलिजिबल नहीं होगा। सहायक अधीक्षक एवं समकक्ष 46 पद हैं, पर्यवेक्षक एवं समकक्ष के फोर पद हैं, तो ये आपके हैं। और इसमें लिखा गया है कि कोटिवार रिक्तियों की संख्या घटाई या बढ़ाई जा सकती है। तो ये पदों की संख्या हो गई, कह सकते हैं प्रखंड कृषि पदाधिकारी और जो आपका प्लांट प्रोटेक्शन का है वो काफ़ी महत्वपूर्ण पद है। अब इसमें अगर हम योग्यता की बात करें तो ऊपर के जो तीन पद थे उसमें आपको सहायक अनुसंधान पदाधिकारी, पौध संरक्षण निरीक्षक एवं उसके समकक्ष जो पद थे और साथ ही साथ प्रखंड कृषि पदाधिकारी, इन तीनों पद के लिए किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कृषि विज्ञान में अर्थात बीएससी एजी होल्डर अगर कोई है तो वो एलिजिबल हो जाएगा। नेक्स्ट अनुमंडल उद्यान पदाधिकारी, तो उद्यान में आपका क्या है कि या तो आप उद्यान स्नातक हो या वानिकी फॉरेस्ट्री से कोई बीएससी फॉरेस्ट्री किया है या बीएससी हॉर्टिकल्चर किया है या Agriculture, तो वो मान्य होगा। सांख्यिकी अधिकारी के लिए सांख्यिकी या गणित या अर्थशास्त्र में स्नातक होना चाहिए। निरीक्षक विधिक माप के लिए आपका विज्ञान, भौतिक, इलेक्ट्रॉनिक्स होना चाहिए। भूतात्विक के लिए बीएससी रसायन शास्त्र में प्रतिष्ठा में डिग्री हासिल हो। सहायक अधीक्षक के रूप में आपको बीएससी सिल्क टेक या सेरिकल्चर अथवा बीएससी रेशम कृषि, बीएससी एजी भी सहायक अधीक्षक के रूप में आ सकते हैं। और पर्यवेक्षक के रूप में किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से हस्तशिल्प में डिग्री। तो ये टोटल हमारे पदों की संख्या हो गई। अब जो अगर हम देखें वेतनमान तो 35 तो कह सकते हैं कि यूपी में जो बयालीस सौ ग्रेड पे या जिसे हम आज की डेट में सातवें वेतन आयोग में पैंतीस हज़ार चार सौ से शुरू होता है तो वो पद है, तो कह सकते हैं कि एक सम्मानजनक पद है, बेहतर पद है। तो न्यूनतम शैक्षिक अर्हता की बात हो गई, बी एस सी ए जी ये एलिजिबिलिटी हो गई, इनके बारे में हमने देख लिया। प्रतियोगिता का, का स्तर, मेडल प्रथम द्वितीय, ये उनको कुछ राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता, विश्व रिकॉर्ड। न्यूनतम आयु की इसमें दिया गया है एक आठ दो हज़ार तेईस, अधिकतम उम्र की सीमा हेतु संदर्भ एक आठ दो हज़ार दस, तो ये दिया गया है न्यूनतम और अधिकतम उम्र सीमा। न्यूनतम उम्र सीमा 21 वर्ष होनी चाहिए। तो ये हो जाएगी कि ये गणना कब से की जाएगी। तो ये हो गया। हाँ, इसमें अनारक्षित 35 वर्ष होता है, अत्यंत पिछड़ा अगर 37 वर्ष, अनुसूचित जात जनजाति 40 वर्ष होगा तो ये। और अगर कोई विकलांग दिव्यांग है, निशक्त है तो उसको दस साल का और दिया जा रहा है छूट। साथ ही साथ इसमें उम्र की छूट का लाभ उपरोक्त ग या ड में कोई एक ही मान्य होगा। तो ये भी है कि ऐसा नहीं कि एक साथ आप कई छूट ले सकें। तो ये चीज़ें हो जाएंगी आपका। नेक्स्ट हम जो मेजर चीज़ है कि पात्रता परीक्षा में बैठने की अनुमति पूर्णतः औपबंधिक है, क्योंकि यहाँ आपकी एलिजिबिलिटी चेक नहीं होगी। मेन के एग्जाम के बाद आपकी एलिजिबिलिटी चेक होगी, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो उससे पहले अगर आपने परीक्षा पास भी कर ली और आप गलत फॉर्म फिल करके एलिजिबिलिटी विदाउट एलिजिबिलिटी आपने अगर अप्लाई किया है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट भी हो जाएगा, सिलेक्शन आपका रिजेक्ट भी हो सकता है। तो ये चीज़ें हैं। और समय ही दावे अभ्यर्थियों के वैध स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र समर्पित किया जाना अनिवार्य होगा। तो यहाँ पे वैध स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र कि आप यहाँ लोकल के हैं कि नहीं हैं। जाति प्रमाण पत्र का भी यहाँ प्रारूप दिया हुआ है, तो जाति प्रमाण पत्र आपको लगाना होगा। झारखंड क्योंकि है तो आरक्षण में कहीं ना कहीं आपको आय एवं संपत्ति पत्र अगर कोई क्रीमी लेयर में आता है, क्रीमी लेयर आर्थिक रूप से सक्षम जो हैं उनके लिए, तो आ, कहेंगे कि ई डब्ल्यू एस जो है उसके लिए भी आपको कहीं ना कहीं सर्टिफिकेट लगाने की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये सारा का सारा पीडीएफ आपको मिल जाएगा। मेजर चीज़ हम देख लेते हैं कि हमें योग्यता के बारे में जानकारी हो गई। मेन है सिलेबस क्या होगा, क्योंकि सिलेबस के अनुसार ही कि इसमें प्री परीक्षा होगी, मुख्य परीक्षा होगी। तो ऑनलाइन आवेदन भरने के लिए महत्वपूर्ण दिशा निर्देश इसमें दिए गए हैं कि ऑनलाइन आवेदन भरते समय आपको क्या-क्या सावधानियाँ रखनी है। स्कैन प्रति अपने साथ रखें, फोटो और पूर्ण हस्ताक्षर होने चाहिए। तो ये जब फॉर्म फिल करेंगे तो इसके साथ आपको सारी चीज़ें होंगी। हाई स्कूल मार्कशीट के अनुसार ही आप फॉर्म फिल करिए, अपने डेट ऑफ बर्थ और सारी चीज़ें उसमें फिल करनी है। नेक्स्ट हम अगर बात करते हैं जो इसमें आपका एग्ज़ाम होगा वो प्री मेन एक तरीके से है। तो प्री एग्ज़ाम और मेन एग्ज़ाम में आपको अलग-अलग चीज़ें हैं, जैसे जो सिलेबस दिया गया है इसमें सिलेबस का भी उल्लेख किया गया है, तो हम उसी पेज पे चल रहे हैं। और ये डेट जो है आवेदन प्रक्रिया पूर्ण करने की विभिन्न तिथियां, रजिस्ट्रेशन करने और सूचना दर्ज करने की लास्ट डेट 16 जनवरी से लेके 15 फरवरी तक रहेगी। 17 फरवरी तक आप शुल्क जमा कर सकते हैं और 19 फरवरी तक आप फोटो और हस्ताक्षर अपलोड कर सकते हैं। तो ये आपका आ, कह सकते हैं कि 15 जनवरी से 15 फरवरी के बीच में मेजर चीज़ें हैं जो आपको कर लेनी है। टर्म एंड कंडीशन, पदों का विकल्प, अभ्यर्थी विकल्प प्रावधानिक न्यूनतम शैक्षिक योग्यता के आधार पर उपलब्ध पदों की अधिमान्यता क्रम में विकल्प दे सकते हैं। अर्थात जैसे आपको है प्रखंड विकास अधिकारी है और प्लांट प्रोडक्शन का है, तो आपको एक प्रेफरेंस देना होगा कि कौन सा पद पहले चाहिए, क्योंकि तीनों की एलिजिबिलिटी आपकी एक है। परीक्षा का स्वरूप क्या होगा, जो मेजर हम आप सबको बताना चाहते थे, सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड सिस्टम से हो सकता है या ओएमआर, अभी कुछ क्लियर नहीं है, अब ये बाद में देखा जाएगा। अभ्यर्थियों की मेधा सूची उनके प्राप्तांक के नॉर्मलाइजेशन अंक के आधार पर तैयार किया जाएगा और परीक्षा फल प्रकाशन के पश्चात उन्हें नॉर्मलाइज अंक ही दिया जाएगा। तो ये हो गया। परीक्षा एक चरण मुख्य परीक्षा में ली जाएगी। अब देखिए मैं जो बात कर रहा था कि परीक्षा का जो परीक्षा स्वरूप निम्न प्रकार होगा। परीक्षा एक चरण मुख्य परीक्षा में ली जाएगी, अर्थात आपको सीधे मुख्य परीक्षा देनी है और यह वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पी उत्तर होंगे। एक क्वेश्चन जो होगा वो तीन नंबर का होगा और अगर आपने गलत आंसर दिया तो वो एक अंक कटौती की जाएगी। भाषा विषय को छोड़कर अन्य विषयों के प्रश्न हिंदी और अंग्रेजी दोनों में होंगे। तो मुख्य परीक्षा अगर ये तीन पालियों में ली जाएगी, तीन पत्र होंगे। पत्र एक अर्थात आपको तीन पेपर देने हैं। एक पत्र जो होगा वो कुल प्रश्न 120 होंगे, परीक्षा वो दो घंटे की होगी। हिंदी भाषा ज्ञान और अंग्रेजी भाषा ज्ञान ये साठ साठ क्वेश्चन का होगा और भाषा ज्ञान में प्राप्त अंक मात्र क्वालिफाइंग होगा, अर्थात पेपर फर्स्ट जो होगा वो क्वालिफाई होगा। आपको तीस परसेंट नंबर बस पाना है पेपर फर्स्ट में ही, हिंदी भाषा ज्ञान और अंग्रेजी भाषा ज्ञान में। दूसरा हमारा पेपर होगा जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा, जो सौ नंबर का होगा और दो घंटे का होगा। इसमें हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, संथाली, बांग्ला, संस्कृत में से किसी एक भाषा की परीक्षा विकल्प के आधार पर अभ्यर्थी दे सकते हैं। अर्थात आप हिंदी दे सकते हैं या उर्दू दीजिए, अंग्रेजी दीजिए, किसी एक भाषा को आपको चयन करना है और उसके सौ क्वेश्चन आएंगे और ये बहुविकल्पी पूछे जाएंगे। चिन्हित जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा में तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, अर्थात आपको फर्स्ट पेपर में तीस परसेंट अंक प्राप्त करना अनिवार्य है और सेकंड पेपर में भी तीस परसेंट अंक आपको प्राप्त करना अनिवार्य होगा। पेपर थर्ड जो कि आपका तकनीकी विषय से आएगा, सामान्य ज्ञान और से रहेगा, ये 150 क्वेश्चन होगा और दो घंटे ढाई घंटे का ये पेपर होगा। अब इसमें देख लीजिए आपका तकनीकी विषय मीन्स अगर आपका बीएससी एजी है तो बीएससी Agriculture से आपका 100 क्वेश्चन रहेगा, सामान्य अध्ययन से आपके 20 क्वेश्चन रहेंगे, सामान्य गणित से आपके 20 क्वेश्चन रहेंगे और सामान्य विज्ञान से 10 क्वेश्चन रहेंगे। तो ये टोटल मिला के 150 क्वेश्चन हो जाएंगे जो पेपर थर्ड होगा। पेपर फर्स्ट क्वालिफाइंग है, पेपर सेकंड में आपको 30 परसेंट अंक न्यूनतम लाना है और तकनीकी विशिष्ट विषय में 30 प्रतिशत अंक अनिवार्य हो गए। कहने का आशय ये हुआ कि अगर कोई 30 परसेंट से कम पाएगा, अगर पूरी की पूरी सीट खाली जाएगी लेकिन चयन नहीं किया जाएगा। अब इसमें पत्र एक भाषा ज्ञान की परीक्षा में न्यूनतम अंक तीस प्रतिशत है, इसमें कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों की नियुक्ति के लिए चयन असफल अयोग्य माने जाएंगे। ऐसे अभ्यर्थियों को प्रश्न दो का मूल्यांकन ही नहीं किया जाएगा। इसी तरह चिन्ह चिन्हित क्षेत्रीय जनजातीय भाषा दो में कह सकते हैं कि तीस परसेंट से कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों के प्रश्न पत्र तीन का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। कहीं ना कहीं हर एक पेपर एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। अगर आप फर्स्ट पेपर में फेल तो आपका सेकंड चेक नहीं होगा, सेकंड में फेल होने के बाद थर्ड चेक नहीं होगा, जबकि पेपर फर्स्ट जो है वो आपका नंबर नहीं जुड़ने वाला है क्वालिफाई करने के लिए। अब इसमें अगर हम भाषा ज्ञान में देखें तो हिंदी अनुच्छेद पर आधारित प्रश्न, हिंदी व्याकरण पर आधारित प्रश्न, अंग्रेजी अनुच्छेद और अनुच्छेद व्याकरण पे अर्थात अनसीन पैसेज, तो आसानी से कोई भी तीस अंक प्राप्त कर सकता है। जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा में आपको दो घंटे देना है, विकल्प ही पूछे जाएंगे, परिशिष्ट।
आपका बारह में दिया गया है। तकनीकी का पाठ्यक्रम अलग से प्रकाशित किया जाएगा। अलग से प्रकाशित का तात्पर्य यही है कि बी एस सी ए जी का जो आपका सिलेबस होगा, horticulture, एग्रोनॉमी मेजर जो सब्जेक्ट है, प्लांट प्रोडक्शन दिया गया है, तो इसका मतलब इंटमोलॉजी, पैथोलॉजी, इन सबसे भी अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नेक्स्ट हमारा सामान्य अध्ययन है। सामान्य अध्ययन के लिए आप लूसेंट, अंतर्राष्ट्रीय भारतीय भाषाएं, लिपि, राजधानी, मुद्रा, लूसेंट का प्रयोग करते, स्वतंत्र आंदोलन, भारतीय कृषि, प्राकृतिक संसाधनों की प्रमुख विशेषताएं, भारत के संविधान, राज्य व्यवस्था अर्थात पंचायती राज, सामुदायिक विकास, पंचवर्षीय योजना, इन सब के बारे में, और भौगोलिक स्थिति और राजनीतिक स्थिति की सामान्य जानकारी। तो लूसेंट आपके लिए सफिशियंट होगा। सामान्य विज्ञान के लिए भी आपको लूसेंट आप प्रीफर कर सकते हैं, और साथ ही साथ सामान्य गणित, जिसमें प्राथमिक बीजगणित, ज्यामिति, सामान्य त्रिकोणमिति, क्षेत्रमिति से संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं जो मैट्रिक लेवल के होंगे। अब मेन बात आती है कि मेधा सूची का निर्माण कैसे किया जाएगा। तो इसमें आपको कह सकते हैं नॉर्मलाइजेशन होगा और इसके आधार पे मेधा सूची में एक से अधिक उम्मीदवार प्राप्तांक समान रहने पर मेधा का निर्धारण उम्मीदवार की जन्म तिथि के आधार पर किया जाएगा। अब इसमें टिप्पणी के अधीन प्रश्न पत्र दो एवं प्रश्न पत्र तीन विशिष्ट में नॉर्मलाइजेशन अंकों को जोड़कर समेकित अंकों के आधार पर मेधा सूची, अर्थात पेपर फर्स्ट आपका क्वालिफाइंग होगा और पेपर सेकंड और पेपर थर्ड में जो आपको नंबर टोटल मिलेगा उसी को नॉर्मलाइज करते हुए आपकी मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। तो ये हो गया। एंड कह सकते हैं कि ये आपको मेजर जो भी चीज़ें थी वो क्लियर हो गई। अब इसमें परीक्षा में न्यूनतम अर्हता के कम से कम अंक वाले अनारक्षित, अब अभी तो न्यूनतम पेपर वाइज था तीस परसेंट, हर एक पेपर में न्यूनतम तीस परसेंट, लेकिन टोटल जो मेरिट बनेगी उसमें भी अनारक्षित न्यूनतम चालीस परसेंट, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं महिलाओं के लिए बत्तीस परसेंट, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए चौंतीस परसेंट और अन्य पिछड़ा वर्ग अनुसूची दो के लिए साढ़े छत्तीस परसेंट। तो ये भी न्यूनतम आपको प्राप्त करना होगा। तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि आपका स्टेप वाइज स्टेप है और सारे स्टेप को आपको कवर करना पड़ेगा। तो बहुत टिपिकल एग्जाम नहीं होने वाला है, क्योंकि सामान्य हिंदी, अगर आप हिंदी भाषी पट्टी के हैं तो आप हिंदी ले सकते हैं, संस्कृत के लोग संस्कृत ले सकते हैं या इस तरीके से उर्दू ले सकते हैं। तो पेपर सेकंड भी सिंपल ही रहने वाला है और पेपर थर्ड आपके मेजर सब्जेक्ट से आने वाला है। डेढ़ सौ क्वेश्चन में आपके सौ क्वेश्चन तो बी एस सी ए जी से ही रहेंगे। तो उम्मीद है जो भी स्टूडेंट अभी तैयारी कर रहे होंगे वो इसको ध्यान में रखते हुए इसको पीडीएफ डाउनलोड भी कर सकते हैं, ग्रुप में उपलब्ध भी करा दिया जाएगा। तो उसको फोकस करते हुए अपनी रणनीति बनाएं और क्योंकि पदों की संख्या अच्छी खासी है, चार सौ करीब Agriculture स्टूडेंट के लिए इसमें पद हैं, तो तैयारी करेंगे तो बेहतर, और ग्रेड पे भी अच्छी है, बयालीस सौ ग्रेड पे की सर्विस भी है। तो आशा करते हैं कि ये हमारे कुछ जो कैंडिडेट्स हैं, उम्मीदवार हैं, उनके लिए बड़ा ही लाभदायक होगा।